गर्मियों के सीज़न में कभी ना कभी तो दूध फट ही जाता है, तो आज मेरे यहाँ भी दूध फट गया। तो मैंने भी सोच लिया कि चलो इससे कुछ नया सा बनाते हैं। तो मैंने इस फटे हुए दूध से दो तरह के नाश्ते बनाए। उसमें से एक नाश्ते की रेसिपी मैंने आपके साथ शेयर कर दी है, मेरे चैनल पर अवेलेबल है। मैंने इसको एक दो दिन पहले ही अपलोड कर दिया था। और अब ये है दूसरा वाला नाश्ता। मैंने बनाए थे उसी फटे हुए दूध से stuffed paratha. इतने टेस्टी और टेम्पटिंग दिख रहे हैं, देखकर कोई कह सकता है क्या कि ये फटे हुए दूध से बना हुआ पराठा है। तो चलिए इसी पराठे की रेसिपी को आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो जो दूध था ना, उसे मैंने चारों तरफ से इस तरह से स्क्रैच कर लिया है स्पैचुला की मदद से, ताकि बर्तन में जो भी दूध इधर उधर चिपका हुआ है वो आराम से निकल जाए। और उसके बाद मैंने स्ट्रेनर से इस तरह से पूरे दूध को फिल्टर कर लिया है। उससे ये होगा कि जो दूध का सॉलिड पार्ट है वो ऊपर रह जाएगा और नीचे वाले बर्तन में दूध का पानी अलग हो जा रहा है। इस रेसिपी में जो दूध का पानी है और जो सॉलिड पार्ट है दोनों हमें अलग-अलग चाहिए है। तो इसी के लिए मैंने दूध को छान लिया है इस तरह से। और अब क्या करेंगे, हल्का हल्का सा इस तरह से प्रेस करेंगे। इससे ये होगा कि दूध में जितना भी एक्स्ट्रा मॉइस्चर होगा वो निकल जाएगा। और जो आप ये ऊपर देख रहे हैं ना, इसको मैंने दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया था। एक पार्ट का मैंने Sandwich बना दिया था, जिसकी रेसिपी मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुकी हूँ चैनल के ऊपर, और उसी का जो आधा पार्ट बच गया है ना, उसी से मैं आज पराठे बनाने जा रही हूँ। ये वाले पराठे बनाने के लिए हम इस पानी का भी यूज़ करेंगे, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा न्यूट्रिशन है, तो इसको हम फेंकेंगे नहीं। और पराठे बनाने के लिए सबसे पहले हम इसका आटा तैयार करेंगे। तो आटे के लिए मैंने दो कप यहाँ पर गेहूं का आटा लिया है। आप चाहें तो आधा आटा और आधा मैदा ले सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर गेहूं का आटा ही लिया है। Three by four teaspoon salt लिया है मैंने यहाँ पर। आप चाहें तो अपने टेस्ट के हिसाब से ले सकते हैं। और अब यहाँ पर यह है अजवाइन एक चम्मच। हाथों से इस तरह से मसल कर डालेंगे तो बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आता है अजवाइन का। और बहुत ही अच्छी तरह से सभी चीज़ों को मिला देते हैं आटे के साथ। और उसके बाद यही जो पानी है दूध वाला, इसी से हम इस आटे को गूंधेंगे। थोड़ा थोड़ा सा पानी ऐड करते जाएंगे और इसको इस तरह से मिलाते हुए इसका डो हमें तैयार कर लेना है। तो फटाफट से मैंने पानी डाल करके आटे का एक सेमी सॉफ्ट डो तैयार कर लिया। बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट नहीं होना चाहिए डो को, और बहुत ज़्यादा टाइट भी हम इसे नहीं रखेंगे। तो बस ये देखिए इस तरह से हमारा डो बन करके तैयार है। और दो कप आटे को गूंदने के लिए देखिए इतना पानी लगा है। और अब इसे कवर करके छोड़ देते हैं। दस से पंद्रह मिनट आटा रेस्ट करेगा, उतनी देर में हम फिलिंग बनाते हैं। चलिए तो अब ये देखिए वही वाला छेना है, इसे एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। और अब मैं इसमें ऐड करूंगी एक बड़े से अनियन को बिल्कुल बारीक चॉप करके, लेकिन अगर आप इसको मेज़र करेंगे तो ये एक कप अनियन है। और अब ये गई इसमें हरी मिर्चें, तो दो हरी मिर्चों को बिल्कुल बारीक चॉप करके लिया है मैंने। और अब यह है चिली फ्लेक्स एक चम्मच, और इसी के साथ मैंने इसमें ऐड किया है एक चम्मच भुने हुए ज़ीरे का पाउडर। बस इसमें ज़्यादा मसाले बिल्कुल भी नहीं जाएंगे, आप देख सकते हैं बहुत ही कम मसाले इसमें पड़े हुए हैं। बस क्या करना है कि इसमें नमक ऐड कर देना है, टेस्ट के हिसाब से अपने ऐड कर लीजिएगा। और डालेंगे इसमें दो से तीन बड़े चम्मच, अ, धनिया के पत्ते। stuffed paratha बनाने के लिए आज मैं आपको एक टिप दे रही हूँ कि मसाले आप चाहे जो डालें, stuffed paratha जब भी आपको बनाने हों तो आप दो इंग्रेडिएंट्स को हमेशा इसका ध्यान रखिए, नमक और मिर्चा। अगर दो-, ये दो इंग्रेडिएंट्स आपने बिल्कुल अच्छे से डाल दिया, मतलब थोड़ा सा तेज़ डालेंगे, तो stuffed paratha का टेस्ट हमेशा अच्छा आएगा।
तो अब ये देखिए बहुत ही अच्छे तरह से मिक्स करने के बाद ये हमारी फिलिंग बन करके तैयार है। और अब ये देखिए इतनी देर में आटा भी हमारा सेट हो चुका है। बस क्या करेंगे कि एक बार इसको इस तरह से मसल देंगे जिससे थोड़ा सा आटा स्मूथ हो जाए। बस ज़्यादा कुछ नहीं करना है, अपने आप से ही आटा सेट हो जाता है। और बस एक इसका पेड़ा तोड़ लेते हैं। और अब इसकी एक बिल्कुल नॉर्मल तरीके से जैसे पराठे या रोटी का पेड़ा बनाते हैं उस तरह से हमने एक लोई तैयार कर ली है, ये देख लीजिए। और बस क्या करना है, इसको हल्का सा आटे से डस्ट करेंगे और जैसे नॉर्मल आटे की रोटी बेलते हैं बस उसी तरह से हमें इसे रोल कर लेना है। बस ध्यान इस बात का रखना है कि रोटी को जितना बड़ा हो सके उतना बड़ा आप बेलिएगा। ज़्यादा बड़ी रोटी पहले से ही बेल लेंगे ना तो बाद में हमें उसे बेलना नहीं पड़ेगा। तो ये देखिए जैसे रोटी बनाते हैं बस उतनी ही मोटी रोटी मैंने इसकी बनाई है। तो जितनी बड़ी साइज़ की रोटी आप बना सकें उतनी बड़ी बनाने के बाद इसके अंदर हम फिलिंग को इस तरह से फैलाते हुए लगाएंगे। तो जो फिलिंग है मैंने आज इस तरह से देखिए ट्रायंगल की शेप में मैंने फिलिंग को फैलाया है। और अब इस तरह से जैसे मैं आप वीडियो में आपको दिखा रही हूँ इस तरह से कॉर्नर्स को अंदर करते हुए हमें रोटी को इस तरह से फिलिंग के ऊपर फोल्ड कर लेना है। ध्यान से देखिएगा आप वीडियो को। बस इसी तरह से हमें रोटी को फोल्ड कर लेना है और इस तरह से हमारी जो पूरी फिलिंग है वो इस तरह से कवर हो जाएगी और पराठा कहीं से भी खुलेगा नहीं। ये देखिए एक पराठा बन गया ऑलमोस्ट। तो काफ़ी बड़ा सा पराठा बना है। बस हल्का सा इस पर आटे से डस्ट करेंगे, ज़्यादा इसको हमें रोल नहीं करना है। बस हल्के हाथों से बेलन का एक हल्का सा टच देंगे, थोड़ा सा इस बेलन इसके ऊपर चलाएंगे और ये फटाफट से पराठा बड़ी आसानी से तैयार हो जाता है। ये देख लीजिए। और बस तवा गर्म है, इसी गर्म तवे पर इस पराठे को डाल देते हैं। और जैसे ही पराठे का कलर हल्का सा ऊपर से चेंज हो जाए, मतलब पराठा हल्का सा नीचे से सिक जाए, तो बस इसे पलट देंगे हल्के हाथों से। और इसके ऊपर हमें अप्लाई कर देना है जो भी तेल आप खाते हो, जो भी तेल या घी आप लगाते हो उसको दोनों तरफ से लगा देना है। मैं देखिए फूल भी रहा है, इसका मतलब है कि कहीं से भी इसमें होल नहीं बना है। देखिए कितना अच्छा सिक करके तैयार हुआ है एक तरफ से पराठा। बस सेम मेथड से नीचे से भी दोबारा से सेक लेते हैं। बस बहुत ही टेस्टी। जब ये पराठा सिकता है ना उसी वक्त ये जो हल्के से ही मसाले हमने डाले हैं उसकी इतनी अच्छी खुशबू आती है कि बस मैं आपको क्या बताऊं। तो इस तरह से पराठे आप ज़रूर से बनाकर देखिएगा। दूध अगर फट जाए तो कोई टेंशन की बात अब नहीं है, बड़े आराम से आप इस तरह के पराठे हैं या जो सैंडविच की रेसिपी मैंने शेयर की है आपके साथ उनमें से कुछ भी आप बना सकते हैं, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेंगे। और जब आप इसे सबको बनाकर खिलाएंगे और ख़ुद खाएंगे ना तो आपको बिल्कुल दुख नहीं होगा दूध के फटने का, बल्कि उल्टे खुशी ही होगी। और अब ये पराठा देख लीजिए कितना टेस्टी, कितना मज़ेदार लग रहा है। कौन कहेगा कि ये फटे हुए दूध से बना हुआ पराठा है। किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है इसके साथ। अगर आपको चाय मिल जाए तब तो बढ़िया है, नहीं मिले तो भी चलेगा। बाकी ना अचार, ना कोई इसके साथ कोई चटनी, ना सॉस, कुछ भी नहीं चाहिए। इतना चटपटा और टेस्टी है ये पराठा। ऐसी ही नई नई रेसिपीज़ मैं आपके लिए लेकर आती रहूँगी। आपका फीडबैक मेरे लिए बहुत वैल्यूएबल है, इसलिए आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि मेरी आज की ये रेसिपी आपको कैसी लगी। मैं आपसे फिर मिलूंगी किसी दूसरी वीडियो में किसी नई रेसिपी के साथ। तब तक take care and bye bye. Thanks for watching.